Hello everyone, this is Anju Maurya. ठीक है, और हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं इम्यूनोलॉजी के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। जैसा हमने देखा है कि पिछले साल अभी जो टीजीटी का पेपर हुआ था उसमें ही, सॉरी पीजीटी के पेपर में ही पूछा गया था इम्यूनोलॉजी के बारे में, एंटीबॉडी के बारे में पूछा गया था। तो देखिए, आप पहले जान लीजिए कि हमारी बॉडी में पाँच तरीके के एंटीबॉडी होते हैं और कभी-कभी अब क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, हमें पता है पाँच तरीके के एंटीबॉडी होते हैं, क्या-क्या, आईजीजी, आईजीए, आईजीएम, ठीक है, आईजीडी और आईजीई, इतने पांच तरीके के एंटीबॉडी होते हैं। एंटीबॉडी को हम लोग इम्यूनोग्लोब्यूलिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इम्यूनोग्लोब्यूलिन भी कहते हैं, इसलिए हम इसको आईजी भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं? आईजी लिखते हैं। ओके, अब देखिए आपसे दो तीन तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछा जाता है कि सबसे बड़ी एंटीबॉडी कौन है, और यही क्वेश्चन आया था टीजीटी या पीजीटी मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन इस साल पूछा गया था। On the basis of molecular weight, molecular weight मतलब सबसे बड़ा कौन होता है, तो याद रखिएगा आईजीएम। इसका सीक्वेंस आपको याद रखना है माई डॉग से, एम ए ई डी जी या माई डी जी से याद रख लीजिए। सबसे बड़ा आईजीएम, फिर आईजीए, फिर आईजीई, फिर डी, फिर जी। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट आपको समझना है। और आईजीएम पेंटामर होता है और ये डाइमर, मतलब जैसे एंटीबॉडी एक ऐसा स्ट्रक्चर आपने कभी देखा होगा एंटीबॉडी का, तो ये एक एंटीबॉडी हो गया, लेकिन आईजीएम ऐसे पांच एंटीबॉडी ऐसे जुड़े होते हैं, ठीक, पांच एंटीबॉडी एक दूसरे से ऐसे जुड़े होते हैं, तो हम कहते हैं आईजीएम कैसा होता है, पेंटामर होता है। और आईजीए कैसा होता है, डाइमर होता है। इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा, ठीक। तो इस सीक्वेंस से आप, इस ट्रिक से आप इसको याद रख सकते हैं। और जो पांचों एंटीबॉडी आपस में जुड़े होते हैं ना, वहां पे एक चेन होता है, इसको जे चेन कहते हैं। तो जे चेन, और जब दो एंटीबॉडी भी आपस में जुड़ता है तो वहां पे भी जे चेन पाया जाता है। जे चेन याद रखिएगा, कभी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जे चेन कौन कौन सी एंटीबॉडी में प्रेजेंट होता है, तो जे चेन कहाँ होता है, आईजीएम में और आईजीए में होता है। अगले तरीके से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि on the basis of concentration and half half life, मतलब किसका कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा है और किसका लाइफ जो जीवन काल है वो सबसे ज्यादा है। तो दोनों के बेसिस पे ये ट्रिक याद रख लीजिएगा, गम दे, गम दे से, ठीक है। आईजीजी सबसे ज्यादा अप्रोक्सीमेटली 80% होता है और सबसे कम आईजी ए हो, आईजीई होता है, ठीक। तो यहाँ पे इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, आईजी गम दे से, जी ए एम डी और ई। सबसे सेकंड जो ज्यादा होता है वो क्या होता है, आईजीए होता है, और सबसे ज्यादा कौन होता है, आईजीजी होता है। तीसरे तरीके का क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है, इनका फंक्शन। फंक्शन, अब मैं एक एक दो दो फंक्शन इनका बताऊंगी, आप याद रखना कि ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन यह ऐसे आ सकते हैं, ओके।
देखिए फंक्शन क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं आईजीएम। अगर आपसे आईजीएम पूछा तो आप कह सकते हो इसका मॉलिक्यूलर वेट सबसे ज़्यादा है, कंसंट्रेशन के बेसिस पे, वो सब मैंने आपको बता दिया है। देखिए this is the first antibody secreted by neonate. जो बच्चा होता है जब पैदा होता है तो उसके अंदर जो पहली एंटीबॉडी बनती है वो यही बनती है, ठीक। और role in primary response and acute infection बहुत इंपॉर्टेंट है। प्राइमरी रिस्पॉन्स जानते हैं क्या होता है? अगर हमारी बॉडी में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म पहली बार आया तो उसके अगेंस्ट जो हमारी बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप होती है तो उसको हम प्राइमरी रिस्पॉन्स कहते हैं। लेकिन सेम वही एंटीबॉडी हमारी बॉडी में दूसरी बार आया तो उस टाइम जो हमारी बॉडी रिस्पॉन्स करेगा उसको सेकेंडरी रिस्पॉन्स कहते हैं। और सेकेंडरी रिस्पॉन्स फास्ट होता है क्योंकि प्राइमरी रिस्पॉन्स के दौरान हमारी बॉडी में पहले से एंटीबॉडी नहीं था, लेकिन सेकेंडरी रिस्पॉन्स के दौरान हमारी बॉडी में पहले से एंटीबॉडी बन चुका है, तो सेकेंडरी रिस्पॉन्स फास्ट होता है, जल्दी ठीक हो जाते हैं हम लोग। तो प्राइमरी रिस्पॉन्स में आईजीएम का और एक्यूट इन्फेक्शन, एक्यूट इन्फेक्शन में भी आईजीएम का रोल। एक्यूट का मतलब कोई डिजीज आपको हुआ है और बहुत जल्दी का हुआ है डिजीज, ताज़ा ताज़ा है रोग, तो उसको एक्यूट इन्फेक्शन कहते हैं, उसमें आईजीएम का रोल होता है। Second IgG, IgG can cross the placenta. ये एक ऐसा एंटीबॉडी होता है जो प्लेसेंटा को क्रॉस करके मदर से फीटस में पहुंच जाता है और इस तरीके से फीटस को पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। पैसिव का मतलब एंटीबॉडी डायरेक्ट अगर बॉडी में जा रहा है उसकी वजह से जो इम्यूनिटी होती है उसको पैसिव कहते हैं, और एक्टिव का मतलब एंटीजन जा रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं, एक्टिव। हम किसी वीडियो में आपको एक्टिव और पैसिव भी बताएंगे, ठीक है। चलिए, और इसका सेकेंडरी रिस्पॉन्स और क्रोनिक इन्फेक्शन में रोल होता है। सेकेंडरी रिस्पॉन्स का मतलब अभी मैंने बताया, क्रोनिक का मतलब अगर कोई रोग बहुत पुराना हो गया है, ठीक है, जिसको आप नासूर कहते हो, तो उसमें आईजीजी का रोल होता है। आईजीए देखिए, present in the colostrum, mother का जो फर्स्ट मिल्क होता है, स्टार्टिंग वाला मदर का जो मिल्क होता है उसको हम कोलेस्ट्रम कहते हैं, उसमें आईजीए होता है, तो मदर से बच्चे में जाएगा, ये भी पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। और ये बॉडी फ्लूइड में भी पाया जाता है आईजीए, इसीलिए इसको हम सिक्रीटरी एंटीबॉडी भी कहते हैं। बॉडी फ्लूइड का मतलब जैसे सलाइवा में भी हो सकता है, टीयर्स में भी हो सकता है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ओके। इसके बाद हम देखते हैं दूसरा, तो पैसिव इम्यूनिटी कौन-कौन प्रोवाइड करता है, आईजीए और आईजीजी, दो पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। तीसरे तरीके का क्वेश्चन आपसे यहाँ पे आईजीई का रोल पूछता है, तो एलर्जिक रिएक्शन में इसका रोल होता है और इसको हम क्या कहते हैं, रिएजेनिक एंटीबॉडी भी कहते हैं। मतलब एलर्जी के दौरान, एलर्जी जैसे हमें छींक आने लगा, हमें खांसी आने लगी, पॉलन एलर्जी हो गया जिसको हाइपर सेंसिटिविटी कहते हो, उस दौरान आईजीई का रोल होता है, इसीलिए इसको रिएजेनिक एंटीबॉडी भी कहते हैं। और आईजीडी का कोई फंक्शन बहुत ज़्यादा प्रॉपरली नोन नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है फंक्शन अननोन। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगेगा और यहाँ से क्वेश्चन अगर इम्यूनोलॉजी से पूछता है तो इस सेक्शन से क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं, तो आप लोग पढ़ते रहिए। अगले वीडियो में हम फिर किसी अच्छे टॉपिक के साथ मिलते हैं, ओके।